Okay, welcome to Study Wala। तो अभी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस का जो काउंसलिंग राउंड है उसके ऊपर। यहाँ पर फर्स्ट राउंड भी हो चुका है, सेकंड राउंड भी हो चुका है। तो आज जो आप लोग का नोटिफिकेशन आया काउंसलिंग राउंड के ऊपर, उसको इस वीडियो पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और आप लोग जो स्पॉट एडमिशन के बहुत सारे कमेंट्स कर रहे हो कि किस तरह से होता है, वो भी इस वीडियो पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्टली हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं पहले कि फिजिक्स का जो काउंसलिंग राउंड है उसमें क्या प्रोसेस है। जैसी प्रोसेस फिजिक्स में होती है एज वेल एज सब में सिमिलर होती है, तो भी आपके सेटिस्फेक्शन के लिए हम लोग हर, हर काउंसलिंग राउंड की जो लिस्ट है वो देख लेंगे। तो हम लोग पहले सबसे पहले फिजिक्स के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। तो ये देखो बाईस नौ को आया है, मतलब आज ही आया है। एक्चुअली में इन लोगों ने अपलोड रात में ही कर दिए थे, लेकिन यहाँ पर लिखा है बाईस नौ दो हज़ार इक्कीस को आया है। तो यहाँ पर सिंपल और शार्प लैंग्वेज में इन लोगों ने लिखे हैं कंपलसरी चीज़ें, तो इसको आप लोग को अच्छे तरीके से ध्यान रखना है। यहाँ पर क्या बोला है, नोट फर्स्ट, पहले यहाँ पे ऊपर में लिखा है merit list for counselling round three, मतलब इसको आप लोग राउंड थ्री भी बोल सकते हो, लेकिन इसको काउंसलिंग इसीलिए बोला जाता है कि ये लास्ट चांस होता है आप लोगों के पास। तो यहाँ पर अगर आप लोग मिस करते हो तो आप लोग को एडमिशन्स नहीं मिलेगा। यहाँ पर क्या लिखा है, after round one and round two admission vacant seats for MSc physics semester one admission as per category and given in the following table. मतलब ये कि यहाँ पर जो राउंड थर्ड है ये भी एज अ कैटेगरी वाइज ही होगा। तो यहाँ पर अभी हम लोग डिस्कस करेंगे कितनी कैटेगरी के लिए कितनी सीट्स वैकेंट है। The admission will be carry out depending on vacancies and depending on merit. देखो जो आप लोग मेरिट के ऊपर बात कर रहे हो और नहीं जो आप लोग स्पॉट एडमिशन के ऊपर बात कर रहे हो, तो स्पॉट एडमिशन आप लोग का तभी होगा जब आप लोग मेरिट लिस्ट में हो। और जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर फिजिक्स के लिए पांच मेरिट लिस्ट खाली है तो एज अ लिस्ट जो आप लोगों की आई थी यहाँ पे कॉमन लिस्ट, वहाँ पर अगर आप लोग उस कैटेगरी में आते हो तो ही आपका एडमिशन होगा, अदरवाइज आप लोग का जो एडमिशन है वो नहीं होगा। यहाँ पे शार्प भाषा में इन लोगों ने लिख दिए the admission will be carried out depending on vacancies and depending on merit. ठीक है, the student will be admitted from the following list as per the merit and category. जो आप लोग के एडमिशंस थर्ड राउंड या फिर कैंसिलिंग राउंड या काउंसलिंग राउंड या फिर जो आप लोग स्पॉट एडमिशन बोल रहे हो वो भी as a merit and category wise ही होगा। Note four, admission will be carried twenty third September, मतलब आज है बाईस, कल कल आप लोग को जाना है at eleven thirty A M sharp. ठीक है, आप लोग को साढ़े ग्यारह बजे रूम नंबर फोर्टी फाइव के इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में पहुंच जाना है। फिर आगे क्या होगा, the candidate fails to attend this round, अगर आप लोग इस राउंड पर पार्टिसिपेट नहीं करते हो या फिर इस राउंड पे नहीं जाते हो तो यहाँ पर लिखा है if candidate fails to attend this round will not be considered for any further admission round. जैसे आप लोग को पता है कि अगर मेरिट लिस्ट नंबर वन आती है तो अगर आप लोगों ने वहाँ पर जाकर एडमिशन नहीं लिया, आप लोग का मेरिट लिस्ट में नाम आने के बाद भी, तो उसके बाद आप लोग एडमिशन नहीं ले सकते हो। वैसा ही यहाँ पे काउंसलिंग राउंड का भी है, अगर आप लोगों को बुलाए हैं तो अगर आप लोग नहीं पहुंचे शार्प साढ़े ग्यारह बजे ट्वेंटी थर्ड सितंबर को, तो आप लोग आगे के कोई भी राउंड में एलिजिबल नहीं होंगे। आगे के जो स्टूडेंट्स हैं उनको मौका दिया जाएगा, ठीक है। Their claim will be automatically get cancelled and next candidate according to merit will be called seat remain vacant. जैसे मैंने आप लोग को बताया हूँ कि अगले स्टूडेंट्स को वो वहाँ पर मौका देंगे अगर आप लोग ट्वेंटी थर्ड सितंबर को नहीं जाते हो तो। और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आप लोग को लाना है as a verified required to be verified. Verification करने के लिए आप लोग को जो डॉक्यूमेंट्स है वो रिक्वायर्ड होना है। यहाँ पर लिस्ट है, ये भी मैं कई बार डिस्कस कर चुका हूँ, आप लोग भी एक बार इस लिस्ट को देख लेना। अब यहाँ पर लिखा है vacant seats for open and OBC category, तो पाँच सीट है ओपन के लिए, सात सीट है यहाँ पे ओबीसी के लिए। तो आप लोगों को अपना यहाँ पे देख लेना है कि किस तरह से जितनी सीट्स खाली है तो यहाँ पर एडमिशन होगा या नहीं, लेकिन शार्प आप लोग को ट्वेंटी थर्ड को जाना है। तो ये अभी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया फिजिक्स का। अभी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं केमिस्ट्री का क्या है। तो यहाँ पर केमिस्ट्री में अगर हम लोग बात करें तो मेरिट लिस्ट काउंसलिंग राउंड, ठीक है, यहाँ पर क्या लिखा है कैंडिडेट लिस्टेड बिलो। जैसे मैंने आप लोग को बताया अगर आप लोग का नाम है और आप ट्वेंटी थर्ड को नहीं गए तो आप लोग का जो एडमिशन है वो कैंसिल हो जाएगा। वहाँ पर भी सिंपल वही चीज़ लिखी हुई है, candidate listed below are instructed to attend the counselling and reporting in the institute of science कल तेईस को बारह साढ़े बारह बजे। केमिस्ट्री के लिए आप लोग को साढ़े बारह बजे जाना है। If candidate fail to report बारह थर्टी तो वो कंसिडर नहीं होगा आगे के राउंड या फिर आगे के एडमिशन के लिए। The admission are subjected to availability of seat. आपका एडमिशन तभी मिलेगा जब वहाँ पे सीट्स आप लोगों की जो अवेलेबल है और नहीं। Admission fees must be paid immediately in cash और through DD of any national bank favour the director of institute. मतलब उन लोग के पास जो आप लोग का फीस लेने के लिए वहाँ पे क्या बोल सकते हो, उनके पास जो चीज़ें हैं उससे ही आप लोग फीस पे कर सकते हो, तो कैश या फिर उन लोग के पास जो भी नेशनलाइज्ड बैंक की अथॉरिटी है। And the photo copy of the receipt should be submitted. मतलब आप लोग का जो एडमिशन होता है उसके पास जो आप लोग को रिसिप्ट मिलती है वो आप लोग को शार्प इनको देना है। यहाँ पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट लिखी हुई है, आप लोग को चेक कर लेना है क्या क्या आधार कार्ड वगैरह वगैरह सब चीज़ की मार्कशीट। तो यहाँ पर हम लोग बात करें ओपन कैटेगरी के लिए तो इतने स्टूडेंट्स को यहाँ पर जाना है। अगर आप लोग नहीं गए तो आप लोगों की सीट आगे बच्चों को दे दिए जाएंगे। तो आप लोग को इस चीज़ को अच्छे से ध्यान में रखना है, ठीक है। अदरवाइज फिर यहाँ पे सिंपली यहाँ पे लिखा गया है कि अगर आप लोग नहीं पहुँचोगे तो फिर आप लोग यहाँ पे अवेलेबल नहीं रह पाओगे। तो यही होता है कैंसलिंग राउंड, काउंसलिंग राउंड। और भी अगर हम लोग यहाँ पे देख ले तो यहाँ पे अभी आ नहीं रहा है, तो अगर कोई और सब्जेक्ट के लिए हम लोग देखें जैसे कि मैथमेटिक्स के लिए, तो सिंपल मैथमेटिक्स के लिए भी आप लोगों को वही रूल फॉलो करना है।
तो अगर हम लोग मैथमेटिक्स की बात करें तो हाँ, यहाँ पर भी वही लिखा है, एक बजे आप लोग को जाना है कल, ठीक है, ओरिजिनल चीज़ें लेकर ये स्टूडेंट्स को, ठीक है, जिनका यहाँ पे नाम लिखा है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है all the following candidate should remain represent in the department of mathematics by order, ठीक है, कैश मतलब आप लोग को पेमेंट करना है। तो ये है आप लोगों की लिस्ट। अगर आप लोग नहीं पहुँचते हो तो आप लोग को नहीं मिलेगा एडमिशन, तो आप लोग को ये चीज़ों को रखना है ध्यान में। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों का कोई दूसरा सब्जेक्ट है तो आप लोग चेक कर सकते हो। तो मैंने यही बताने का ट्राई किया कि अगर आप लोग को काउंसलिंग राउंड में जाना है, आप लोग का नाम आया तो आप लोग को शार्प जो टाइमिंग दिया गया है, जैसे कि फिजिक्स के लिए साढ़े ग्यारह, केमिस्ट्री के लिए साढ़े बारह और यहाँ पे मैथमेटिक्स के लिए एक बजे। तो इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम लोग कोई नए टॉपिक से फिर मिलेंगे। अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हो। अगर हायर मैथमेटिक्स की वीडियो देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और अगर आप लोग हमसे ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी चीज़ों की लिंक मिल जाएंगी, आप लोग हमसे ज्वाइन कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में लोग फिर मिलेंगे, जब तक के लिए गुड बाय।